हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी ना मॉर्निंग का करीब जो है मतलब बारह नहीं बजा है, बस बारह बजने वाला है। और कल का जो मेरा ब्लॉग जहाँ से एंड हुआ था ना, वहीं से जो है मैंने अपना वीडियो ये स्टार्ट किया है। तो ये अभी यहाँ पे दोपहर का टाइम हो रहा है और ये देखिए हवा चल रहा है, पर धूप भी निकल रहा है और बच्चे अभी उनका आने का टाइम नहीं हुआ है। और अभी मैंने खाना जो है बना लिया है। और आज ना मैं खाने में जो है मैंने बनाया है दाल चावल आलू का चोखा, क्योंकि सब्जी ना कुछ नहीं था। तो सुबह का आलू मटर का सब्जी जो है रखा हुआ है, पर फिर से मैंने जो है चोखा बना दिया है तो बच्चे खाएंगे। और दाल चावल मैंने बना दिया है, तो लंच में आज हमारा यही है। तो अभी मैंने चोखा बनाया नहीं है, चोखा बस प्याज वगैरह, प्याज उसमें मिर्ची वगैरह काट के जो है बनाऊंगी, बहुत अच्छा लगता है आलू का चोखा जो है वो।
यहाँ पर अभी क्या हुआ ना, यहाँ पे जो है मैं प्याज काट रही थी और प्याज काटते काटते इतने आँखों से मेरे आंसू आ गए ना। और ये जो प्याज है ना, ज़रा सा बस इसके छिलके ही निकालो तो बहुत ज़्यादा जो है आँख से आंसू निकलने लग जाते हैं। तो मैंने अभी दो प्याज काटा है, दो प्याज में जो है आ, मैं पूरा रोल ही मतलब <laughs> तो बस अभी मैंने प्याज काट लिया था, मिर्ची भी काट लिया था। और अभी मैं लाल एक सू, दो सूखी मिर्च मैंने लिया है, वो मैं अभी डालूँगी चोखा में। और अभी मैं दाल को भी छोका लगा लेती हूँ। तो दाल आ, सिंपल तरीके से ही मैं छोका लगाती हूँ, जो चावल के साथ हम लोग दाल बनाते हैं ना, उसमें तड़का वगैरह मतलब कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा कुछ नहीं डालती हूँ, बस उसमें हींग जीरा मिर्ची यही सब डाल के जो है तड़का लगा देती हूँ। तो यहाँ पे अभी आलू में मैंने प्याज मिर्ची ये सब डाल दिया था। और ये जो मिर्ची है ना, थोड़ा सा मैंने गैस में पका के डाला है तो अच्छा लगता है। और ये मैंने तेल भी डाल दिया है। और ये देखिए अभी मैं इसमें तड़का जो है लगा लूँगी और चोखा अच्छी तरह से अभी मैं बना लूँगी, इसमें नमक वगैरह डाल के। तो बस अभी मेरा लंच तैयार हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स आजकल ना बरसात का दिन चल रहा है और बरसात के दिन में ना हाँ हमारे यहाँ पे तो मच्छर का जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो बच्चे ना क्या करते हैं, उनको जो है शाम के टाइम खेलने जाना ही होता है ज़रूर। तो इसमें ना मतलब थोड़ा सा डर, हम मम्मी पापा को ना डर लगा रहता है कि जैसे बच्चे बाहर जा रहे हैं, कहीं मच्छर ना काट ले, कहीं कीड़ा ना काट ले, तो ये होते रहता है। तो इन सारे समस्याओं को दूर भगाने के लिए मेरे पास एक बहुत अच्छा सा ऑप्शन है। मैं एक प्रोडक्ट अभी मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रही हूँ, खास करके डुग्गू के लिए। तो वो कहीं भी जाता है ना, उसको मैं थोड़ा सा ही मतलब ये अभी मैं दिखाती हूँ वो प्रोडक्ट, थोड़ा सा उसके लिए मैं यूज करती हूँ ना तो मतलब अच्छा रहता है उसके लिए, डर नहीं रहता है कि जैसे कोई मच्छर ना काट ले, कीड़ा ना काट ले, तो ये सब मुझे डर नहीं लगता है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं इस प्रोडक्ट की बात कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, मैं डुग्गू के लिए यूज करती हूँ और मनीषा गोलू भी इसको जो है यूज़ कर लेते हैं, कोई जो है प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ये है Mamaearth का नेचुरल मॉस्किटो रिपेलेंट, अभी आप देख सकते हो। ये ना बहुत ही अच्छा है, इसको बस आप अगर स्किन पे नहीं लगाते हो ना तो एक बार टेस्ट कर लीजिए स्किन में लगाने से पहले, नहीं तो आप क्लॉथ में, बच्चे के क्लॉथ में बस स्प्रे कर दीजिए, बहुत ही अच्छा रहता है। तो इसमें ना, इसमें जो है आपको मिल जाएगा citronella and lemon grass oil. तो ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल चीज़ों से ये मिलके बना होता है और हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। इसमें कोई केमिकल जो है आपको नहीं मिलेगा, टीट फ्री मिलेगा आपको, shake well before use.
Made safe है, सेफ फॉर इन्फेक्ट्स और आठ घंटे तक आपके बेबी को जो है ये प्रोडक्ट सुरक्षित रखने वाला है।
तो बस इसको सेक कीजिए और अपने बेबी को जो है स्प्रे कर दीजिए। और सौ एम एल का है तो बहुत दिनों तक जो है चलने वाला है।
और हाँ, ये जो है तीन महीने के ऊपर के बच्चों को जो है आप यूज कर सकते हो।
और Mamaearth जो है इंडियन ब्रांड है, इसमें कोई केमिकल आपको नहीं मिलेगा। जितना ये प्लास्टिक यूज करते हैं उससे कई ज़्यादा प्लास्टिक जो है रिसाइकिल करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। और जब भी आप Mamaearth के वेबसाइट से कुछ परचेज करते हो ना, तो वो एक वेबसाइट से एक लिंक से जोड़ देते हैं, तो ये कहाँ तक पहुँचा है कहाँ तक नहीं, मतलब सारा इन्फॉर्मेशन जो है आप तक पहुँचाते हैं। और हाँ, ये जो प्रोडक्ट है ना, अगर ये आप परचेज करना चाहते हो तो कर सकते हो। ये mamaearth.in पर तो मिलेगा ही, ये साथ ही साथ जो है आपको Amazon, Firstcry, Purple पे भी आपको जो है मिल जाएगा और हाँ Flipkart पे भी मिल जाएगा। और अगर आप इसको परचेज करते हो तो मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हो जो स्क्रीन पे मिल जाएगा, family2022 है मेरा कूपन कोड, तो इसको आप यूज करते हो तो ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा और डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और हाँ, Mamaearth ने ना इन्होंने जो है अपना एक ऐप भी लॉन्च किया है, तो अगर उसको आप डाउनलोड करते हो तो उसमें डिस्काउंट्स, ऑफर वगैरह का जो है पता चल जाता है। तो इसके सारे लिंक ना मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चाहे तो परचेज कर सकते हो और मेरा कूपन कोड भी यूज कर सकते हो।
अभी यहाँ पे जो है ये देखिए इवनिंग का टाइम हो रहा था और अभी मैं इवनिंग के लिए बहुत ही अच्छा सा एक स्नैक बना रही थी। तो यहाँ पे ये देखिए ये सारी चीज़ें जो है मैंने कट कर लिया है और ये उड़द दाल है और कच्चा चावल जो है मैं दो तीन घंटे लगभग पहले ही मैं भिगोने के लिए रख दी थी। तो इन सबको अच्छी तरह से अभी मैंने धो लिया है और ये उड़द दाल जो है मैंने थोड़ा सा ज़्यादा भिगोया है क्योंकि इसका और एक मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो अभी मैं थोड़ा सा ही उड़द दाल जो है इसके साथ मिक्स करके इन सबको पीस लूँगी। तो सबसे पहले मैं ये कच्चा चावल ये मैं पीस लेती हूँ और जो भिगाया हुआ कच्चा चावल रहता है ना बहुत जल्दी जो है पीस जाता है, मतलब आप करीब एक मिनट भी करीब नहीं, मतलब बहुत जल्दी जो है पीस जाता है। तो यहाँ पे मैं इवनिंग का चाय बना रही हूँ और अभी मैं अंडा बॉईल कर रही थी क्योंकि अभी रात के डिनर में जो है आज अंडे की सब्ज़ी और रोटी बनेगी इसी वजह से। तो यहाँ पे अभी देखिए ये जो है कच्चा चावल है और ये लास्ट वाला मैं डाल रही हूँ, ये जो है उड़द की दाल है। तो उड़द की दाल मैंने इतना ही डाला हुआ है और अभी मैं इन दोनों को जो है मिक्स कर कर करके इसमें मैं अप्पम मेकर में मैं ये अप्पे बनाने वाली हूँ चावल और उड़द दाल के। तो ये देखिए जो जो सब्ज़ी तो नहीं था मतलब ग्रीन सब्ज़ी, शिमला मिर्च वगैरह तो ये मैंने प्याज, टमाटर, मिर्ची ये सब काट के जो है मैं अभी डाल देती हूँ। तो आप आप भी ट्राई कर सकते हो और भी एक्स्ट्रा जो जो सब्ज़ी आप डालना चाहते हो, पनीर, शिमला मिर्च तो ये सब डाल के जो है इसको आ, आप ट्राई कर सकते हो। सुबह मॉर्निंग के नाश्ते में भी बना सकते हो, बच्चों को लंच में भी दे सकते हो। तो मैं अभी इवनिंग के टाइम में बना रही थी तो यहाँ पे मैंने इसमें मसाले, अभी मैं नमक, मसाले ये सब मैं डाल देती हूँ। तो मसाले में ये देखिए, ये लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये भुना हुआ लाल मिर्च का पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर। तो ये सब मैं डाल के अच्छी तरह से इसका इस बैटर को मैं मिला देती हूँ और इसमें मैंने नमक भी डाल दिया था टेस्ट के अनुसार। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और अप्पम मेकर में मैं इसको बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए, और ये जो अप्पम मेकर है ना, ये मेरा थोड़ा सा पुराना हो गया है तो इसको मैं धोती हूँ ना तो इसका जो है नॉन स्टिक ये निकल चुका है आधा। तो आधा मतलब अभी ठीक है, काम चल जाता है। तो कोई भी रेसिपी वगैरह मुझे बनाना रहता है ना तो इजी तरीके से बन जाता है। तो यहाँ पे ये देखिए, सरसों का तेल मैंने थोड़ा थोड़ा डाल दिया था और रिफाइंड वाला भी नहीं था तो सरसों का ही तेल मैंने डाल दिया था। तो उसी से मैं डाल के अच्छी तरह से मतलब जितना आया उसमें डाल दी हूँ और धीमी आँच पे मैं बना लेती हूँ। और साथ साथ जो है मैं मूंगफली की चटनी बनाऊँगी तो इस मूंगफली को अभी मैं थोड़ी देर मैंने भून लिया था, उसके बाद इसके जितने छिलके हैं ये सारे छिलके जो है अभी निकाल के और मिक्सर जार में इसको जो है पीस लूँगी। तो इसके साथ और भी कुछ मैं मिक्स करने वाली हूँ, जैसे कि थोड़ा सा धनिया पत्ते लहसुन और मिर्ची। तो मिर्ची हरी वाली मिर्ची है <laughs> मतलब तीखा वाला तो ये चार मिर्ची मैंने डाल दिया है, धनिया के पत्ते। तो ये सब मैं डाल के इसको जो है पीस लूँगी और नमक डाल दूँगी और ये मेरा जो है मूंगफली का चटनी तैयार हो जाएगा। और अप्पम मतलब अप्पे अप्पे और मूंगफली की चटनी, आप धनिया पत्ते की चटनी, पुदीना की चटनी भी इसके साथ बना सकते हो और आप टमाटो सॉस के साथ भी जो है खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप ना इसको जो है <laughs> बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हो। तो मॉर्निंग के टाइम में मैं ये सब नहीं बनाती हूँ क्योंकि मुझे चार लंच बॉक्स तैयार करना पड़ता है तो फिर ये मतलब बहुत झंझट हो जाता है मॉर्निंग के टाइम में, इसलिए मैं ज़्यादातर जो है इवनिंग के टाइम ही ये सारी चीज़ें जो है बनाती हूँ। तो ये देखिए मेरे अप्पे जो है अभी बन के तैयार है। साथ में रेड चटनी, मूंगफली की चटनी के साथ जो है बहुत ही अच्छा लग, लगा था। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पे मतलब अभी हम लोग खाए नहीं, जो मैं नाश्ता बनाई थी ना, वो खाए नहीं, वो रख दी हूँ। और अभी मैंने ना पिज़्ज़ा एक मंगाया था तो बहुत दिन बच्चे बोल रहे थे कि पिज़्ज़ा खाना है मम्मी, पिज़्ज़ा मंगाओ। तो अभी यहाँ पे मैं बोली मनीषा को कि अभी रुक जाओ और गोलू और डुग्गी को आने दो, पर इसको ना फास्ट फ़ूड खाना बहुत अच्छा लगता है, बाहर की चीज़ें, पिज़्ज़ा, बर्गर तो ये सब हम लोग कभी खा पाते हैं कभी कभी मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं तो ए, मतलब कभी कभी मन करता है खाने का तो मैंने एक पिज़्ज़ा मंगाया था ऑनलाइन। तो यहाँ पे अभी मनीषा बोल रही थी कि नहीं अभी खाना है। मैं बोली अभी रुक जाओ तो नहीं इसको ना मतलब जल्दी था खाने के लिए तो इसके साथ मैं भी खा रही थी और गोलू और डुग्गू अभी ट्यूशन गए थे तो वो सब नहीं आए थे। तो ऑनलाइन यहाँ पे मतलब ज़्यादा जो ऐप होते हैं ना वो ज़्यादा जो है नहीं आते हैं जोमेटो से ही बस ऑर्डर कर सकते हैं और डोमिनोज वगैरह जो है यहाँ पे नहीं आते हैं मैं हम लोग का एड्रेस पे। और इसके बाद जो है इवनिंग का टाइम हो रहा था।
तो फ्रेंड्स अभी ना इवनिंग का टाइम हो रहा है और ये देखिए बादल जो है कितना अच्छा लग रहा है। अभी आप देख सकते हो बहुत मस्त वाला बादल जो है लग रहा है। येलो येलो हो गया है। अभी दिया बाती का भी टाइम हो गया है।